Play store ki id kaise banaye। अगर आप एक नया मोबाइल लिए या फिर आपके पास पुराना मोबाइल है जिसमें play store ki id नहीं बना है और आप बनाना चाहते हैं, तो इस वीडियो में मैं आप लोग को बिल्कुल आसान तरीका और स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताने वाला हूं, जिससे आप आसानी से play store पर अपना आईडी बना सकते हैं। तो चलिए आपका ज़्यादा टाइम न लेके इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बट आगे बढ़ने से पहले आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जोर दबा दे। चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Play store पर आईडी बनाने के लिए आपको अपने मोबाइल में play store को ओपन करना है। तो यहाँ पर play store को हम ओपन करेंगे, आपको भी अपना play store ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपके सामने इस तरीके से इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा है साइनिंग, इस पर आपको ओके करना है। तो चलिए हम ओके करेंगे, आपको भी इस पर ओके करना है। तो आपके सामने इस तरीके से इंटरफेस आएगा, यहाँ पर आप देख सकते हैं। पहले से आपके पास कोई जीमेल आईडी है तो यहाँ पर आप डालकर लॉगिन कर सकते हैं, लेकिन इस वीडियो में मैं आप लोग को बिल्कुल एक नया आईडी बनाकर बताने वाला हूँ। तो नीचे में यहाँ पर लिखा है क्रिएट अकाउंट, इस पर आपको ओके करना है। चलिए हम इस पर ओके करेंगे, आपको भी इस पर ओके करना है। तो यहाँ पर तीन ऑप्शन आएगा। सबसे ऊपर में लिखा होगा फॉर my personal use, इस पर आपको ओके करना है। चलिए हम इस पर ओके करेंगे। मैं बिल्कुल आसान तरीका से बताऊंगा, तो वीडियो को लाइक करके आपको चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना है। फिर यहाँ पर लिखा होगा क्रिएट ए गूगल अकाउंट, तो आप गूगल के लिए अपना अकाउंट क्रिएट करेंगे। तो यहाँ पर आपको फर्स्ट नेम और यहाँ पर लास्ट नेम यानी कि सर नेम आपको इंटर करना है। तो जो भी आपका नाम है वो नाम आप इंटर करेंगे। तो चलिए यहाँ पर हम टाइप करूँगा राहुल। तो यहाँ पर मैं टाइप किया हूँ राहुल और नीचे में कर दूंगा कुमार। इस तरीके से आप अपना नाम इंटर कर सकते हैं। उसके बाद नीचे में यहाँ पर लिखा है नेक्स्ट, इस पर आपको ओके करना है। चलिए हम इस पर ओके करेंगे तो इस तरीके से इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपको अपना डेट ऑफ बर्थ इंटर करना है, जो भी आपका डे है वो यहाँ पर आपको इंटर करना है और यहाँ पर मंथ इंटर करना है और यहाँ पर ईयर इंटर करना है। तो आपका जो भी है वो इंटर करेंगे। उसके नीचे में यहाँ पर लिखा है जेंडर, इस पर आपको ओके करना है और आप मेल है तो मेल करिए और फीमेल है तो फीमेल करिए। फीमेल लड़की के लिए और मेल लड़का के लिए, तो यहाँ पर हम मेल करेंगे। उसके बाद नीचे में यहाँ पर लिखा है नेक्स्ट, इस पर आपको ओके करना है। तो चलिए हम इस पर ओके करेंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं सर्चिंग हो रहा है। उसके बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। तो आपको यहाँ पर अपना जीमेल एड्रेस यहाँ पर टाइप करना है। जो भी आप अपने नाम के हिसाब से जीमेल आईडी रखना चाहते हैं वो नाम यहाँ पर आप इंटर करेंगे। तो चलिए यहाँ पर मैं टाइप कर देता हूँ राहुल कुमार। इस तरीके से आपको टाइप करना है और यहाँ पर आप कुछ नंबर रखना चाहते हैं तो नंबर भी रख सकते हैं। आप अपने पसंद के हिसाब से यहाँ पर जीमेल आईडी चूज कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर लिखा है नेक्स्ट, इस पर आपको ओके करना है। तो चलिए हम इस पर ओके कर देंगे, आपको भी इस पर ओके करना है। तो आपके सामने इस तरीके से इंटरफेस आएगा। यहाँ पर लिखा होगा क्रिएट ए स्ट्रॉन्ग पासवर्ड, तो आपको अपने जीमेल आईडी के लिए एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड क्रिएट करना है जो किसी को पता न चल सके। तो चलिए हम अपना पासवर्ड यहाँ पर क्रिएट करेंगे। तो यहाँ पर हम अपना पासवर्ड इंटर किए। अगर आप इसे देखना चाहते हैं तो यहाँ पर लिखा है शो पासवर्ड, इस पर ओके करेंगे तो आप पासवर्ड देख सकते हैं। हमें नहीं देखना है तो नीचे में यहाँ पर लिखा है नेक्स्ट, इस पर आपको ओके कर देना है। चलिए हम इस पर ओके करेंगे, आपको भी इस पर ओके करना है। फिर आपके सामने इस तरीके से इंटरफेस आएगा। नीचे की तरफ आपको थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है, तो यहाँ पर लिखा होगा यस I am इन, इस पर आपको ओके करना है। चलिए हम इस पर ओके करेंगे। बिल्कुल आसान तरीका से मैं आपको बता रहा हूँ। यहाँ पर आपका नाम शो करेगा और नीचे में आपका जीमेल एड्रेस शो करेगा, जो भी आपका जीमेल आईडी है। उसके नीचे में यहाँ पर लिखा है नेक्स्ट, इस पर आपको ओके करना है। चलिए हम इस पर ओके करेंगे। तो इस तरीके से play store पर आप आईडी बना सकते हैं। फिर यहाँ पर आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करना है, तो यहाँ पर लिखा होगा I agree, इस पर आपको ओके करना है। चलिए हम ओके करेंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बता रहा हूँ, तो वीडियो को आपको लाइक ज़रूर करना है। फिर आपके सामने एक नया पेज खुलेगा, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहाँ पर लिखा होगा एक्सेप्ट, तो आपको एक्सेप्ट करना है। फिर आपका play store की आईडी बन जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं। अब कोई भी एप्लीकेशन आप यहाँ पर डाउनलोड कर सकते हैं। तो आप इस तरीके से आसानी से play store पर अपना खुद का आईडी बना सकते हैं, बिल्कुल आसान तरीका से। कितना आसान तरीका मैं आपको बताया हूँ। कोई सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं की वो भी करिए। चलिए फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में, जब तक के लिए बाय।